हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कंचन और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत सागत है तो आज हम बनाएंगे फ्राइड राइस बहुत ही जल्दी बनकर ये तयार हो जाता है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं प्राइड राइस बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बॉल में बॉयल राइस लिया है अब हम एक कड़ाई लेंगे और इसमें डालेंगे दो चमस तेल हाग चमस जीरा डाल देंगे तीन से चार लहसुन की कलियां बारी कटी हुई हरी मिर्च अब डाल देंगे प्याज एक प्याज लिया है मैंने अब इसे एक से दो मिनट भून लेंगे लहसुन और प्याज भून गया है तो अब हम इसमें सबजियां डालेंगे तो सबसे पहले हम इसमें बीन सोर गाज़ डालेंगे इसे मैंने एकदम बारिक बारिक कट कर लिया है अब इसे दो मिनट के करीब भूनेंगे फ्लेम मीडियम रखेंगे गाजर और बींज को मैंने भून लिया है तो अब ढालेंगे सिमला मिर्च थोड़ा सा कॉर्ण मटर ये मैंने फ्रोजन मटर लिया है अब डाल देंगे हरे प्याज के पत्ते सबजियों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं अब फिर से इन सारी सबजियों को 2-3 मिनट भून लेंगे तो ये देखिए सबजियों को मैंने अच्छे से भून लिया है तो अब इसमें डालेंगे ये चावल साथी में डाल देंगे एक चमच रेड़ चीली सोस एक चमच सोया सोस थोड़ी सी ब्लैक पेपर पाउडर नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और ये लिया है मैंने निम्बू का रस हाफ निम्बू का रस लिया है मैंने अब इसे हाई फ्लेम पर हलके हाथों से मिक्स कर लेंगे तो ये लीजिए हमारा फ्राइड राइस बनकर तैयार है आप देखने से ही अंदाजा लगा सकते हैं कि बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है तो फ्रेंड्स अगर मेरा विडियो अच्छा लगे तो लाइक और सेयर जरूर कीजिएगा